हेलो दोस्तों, मैं हूँ राम और आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ मेरे अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज एक हम स्मार्टफोन के लिए सोशल मीडिया एड प्रोमो को डिजाइन करना सीखेंगे, जैसे कि आप सभी की स्क्रीन पे दिख रहा है। ऐसा ही कुछ क्रिएटिव और सिंपल डिजाइन करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो प्लीज़ बने रहिए इस वीडियो में स्टार्ट टू एंड तक। तो दोस्तों आपसे ये छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ताकि आप सभी को पे कुछ नया क्रिएटिव डिजाइन सीखने मिले रोज़। तो बिना देरी करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। हम आ गए Photoshop सीसी में। मैं जाता हूँ फाइल में और यहाँ से एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ और यहाँ पे मैं साइज़ रखता हूँ one zero eight zero thirty seven seventy two colour mode R G B और यहाँ पे फाइल नेम देता हूँ मैं और यहाँ से क्रिएट कर लेता हूँ। तो ये हमारा डिज़ाइन साइज़ आ गया। अब मैंने एक इमेज लिया हुआ है स्मार्टफोन का, इसका लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आ, ये जेपीजी इमेज है, तो इसे हमें पीएनजी करना है। तो पीएनजी करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका मैं आप सभी को दिखाता हूँ, सिलेक्ट में जाऊँगा और यहाँ से सब्जेक्ट को सिलेक्ट करूँगा। अगर ये ऑप्शन आपके Photoshop में नहीं दिख रहा है तो आप दूसरा मेथड यूज़ करिएगा। ये देखिए सिलेक्शन ऑन हो जाएगा, तो मैं यहाँ पे मास्किंग ऑन करूँगा, इसके पीछे का बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। अब दूसरा तरीका यूज़ करेंगे हम। तो दूसरा तरीका ये है कि मैं यहाँ पे मैजिक टूल को यूज़ करूँगा। ये रहा मैजिक टूल और यहाँ पे क्लिक करूँगा तो इसके चारों तरफ सिलेक्शन ऑन हो जाएगा। अब ये वाले ऊपर वाले सिलेक्शन को हटाने के लिए मैं यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट प्रेस करके रखूँगा और यहाँ पे आई प्रेस करूँगा तो ये ऊपर का सिलेक्शन हट जाएगा। अब मैं यहाँ पे मास्किंग ऑन करूँगा तो इसके पीछे का बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। तो ये रहा दो तरीके। अब मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे इसे स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लूँगा मैं इस तरह। अब इसे ड्रैग करके मैं यहाँ पे इस तरह रख लूँगा, कंट्रोल टी करूँगा और इसे मिडल सेंटर में मैं रख लूँगा इस तरह। थोड़ा सा बड़ा करूँगा इस तरह, इंटर करूँगा। अब मैं यहाँ बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा और यहाँ से जाऊँगा सॉलिड कलर में, क्योंकि हमें यहाँ पे बैकग्राउंड कलर लेना है। तो यहाँ पे मैं इसी प्रोडक्ट से कलर पिक करूँगा। तो यहाँ से मैं कलर पिक कर लेता हूँ। थोड़ा सा नीचे की तरफ मैं डार्क कलर रखूँगा इस तरह, तो इसका कलर कोड यहाँ पे आ जाएगा। ओके करूँगा। अब मैं इस इमेज को सिलेक्ट करूँगा और इसी का डुप्लीकेट निकालूंगा। कंट्रोल जे प्रेस करूँगा, नीचे वाले लेयर को सिलेक्ट करूँगा, कंट्रोल टी करूँगा और यहाँ पे इस पॉइंटर को रख के मैं राइट क्लिक करूँगा, इसे फ्लिप वर्टिकल कर लूँगा तो इसके नीचे की तरफ ये इमेज आ जाएगा। अब मैं यहाँ पे मास्किंग ऑन करूँगा और यहाँ से जाऊँगा मैं ब्रश में, ब्रश में जाके यहाँ से सब ब्रश को चूज़ करूँगा, इसे क्लोज़ कर लूँगा। अब मैं ब्रश को क्लोज ब्रैकेट से इस तरह में छोटा कर लूँगा और इस तरह मैं इसे रिमूव कर लूँगा। तो ये कुछ इस तरह इसका रिफ्लेक्ट दिखेगा। अब मैं फिर से इसी का एक डुप्लीकेट निकाल लूँगा, कंट्रोल जे प्रेस करूँगा। अब मैं कंट्रोल टी करूँगा और यहाँ से इस तरह मैं नीचे की तरफ मोबाइल को लेकर आऊँगा तो इसका नीचे आ जाएगा। अब मैं यहाँ मास्किंग भी ऑन करूँगा और यहाँ पे ब्रश को यूज़ करके यहाँ पे स्पेस पकड़ के रखूँगा और यहाँ पे ड्रैग करके थोड़ा सा ऊपर ले लूँगा डिज़ाइन को और यहाँ से इस तरह थोड़ा थोड़ा रिमूव कर लूँगा। अब मैं यहाँ बैकग्राउंड के ऊपर एक न्यू लेयर लूँगा और यहाँ पे जाऊँगा मैं कलर बॉक्स पे और इसी से रिलेटेड मैं लाइट कलर पिक करूँगा। बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा और इसी से ड्रैग करके मैं ऊपर की तरफ आ जाऊँगा तो इसका कलर कोड यहाँ पे आ जाएगा। ओके करूँगा। अब मैं ओपन ब्रैकेट से इस तरह मैं ब्रश को बड़ा कर लूँगा। यहाँ पे पहले मैं रेक्टेंगल ले लेता हूँ और इस तरह रेक्टेंगल ड्रॉ करूँगा और यहाँ पे मैं ब्रश को लेके जो कि ऑलरेडी मैंने लिया हुआ है और यहाँ पे मैं इस तरह क्लिक करूँगा तो कुछ इस तरह इफेक्ट आएगा। कंट्रोल डी करके मैं सिलेक्शन को डिलीट कर लूँगा, कंट्रोल टी करके मैं इसे इस तरह मैं बेंड कर लूँगा। अब मैं इसे फिर से एक न्यू लेयर लूँगा, ब्रश को फिर से सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं ब्रश को थोड़ा बड़ा करके यहाँ पे इस तरह मैं क्लिक कर लूँगा तो कुछ इस तरह इफेक्ट दिखेगा। अब मैं नीचे वाले पेज को सिलेक्ट करूँगा यहाँ पे और यहाँ पे मास्किंग ऑन करूँगा और यहाँ पे ब्रश को सिलेक्ट करूँगा जो कि ऑलरेडी सॉफ्ट ब्रश लिया हुआ है मैंने और यहाँ पे इस तरह मैं थोड़ा थोड़ा से मर्ज कर लूँगा बैकग्राउंड में। इस तरह बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा, थोड़ा सा और डार्क कलर ले लूँगा मैं नीचे की तरफ जाके इस तरह ओके करूँगा। अब मैं इसी के ऊपर फिर से एक न्यू लेयर लूँगा और यहाँ कलर बॉक्स में जाके यहाँ से डार्क कलर थोड़ा पिक कर लूँगा मैं, ओके करूँगा। अब मैं यहाँ पे ब्रश लूँगा, ब्रश को थोड़ा छोटा कर लूँगा मैं और यहाँ पे इस तरह मैं सॉरी इसे ड्रैग करके यहाँ पे ले लेता हूँ। तो इस तरह मैं ड्रैग कर लूँगा यहाँ पर। अब मैं जाऊँगा फिल्टर में और यहाँ से जाऊँगा ब्लर ऑप्शन में और गॉसियन को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इस तरह थोड़ा इसे ब्लर कर लूँगा इस तरह, तो ये कुछ इस तरह डिज़ाइन दिखेगा। अब मैं इसे एक बार फिर से एक न्यू लेयर लूँगा और यहाँ कलर बॉक्स पे जाके यहाँ से डार्क कलर ले लूँगा, ओके करूँगा क्योंकि ऑलरेडी मैंने सॉफ्ट ब्रश लिया हुआ है। यहाँ पे क्लिक करूँगा, डबल क्लिक, कंट्रोल टी करूँगा और इसे शिफ्ट पकड़ के इस तरह मैं बेंड कर लूँगा और यहाँ पे इसे प्रोडक्ट के पीछे से इस तरह मैं बड़ा कर लूँगा, इंटर करूँगा। अब मैं इसे एक डुप्लीकेट निकालूंगा अल्ट प्रेस करके इस तरह और यहाँ पे इस तरह रख लूँगा ताकि ऐसा लगे कि ये प्रोडक्ट का शेडो है। अब इन दोनों को सिलेक्ट करूँगा शिफ्ट पकड़ के और यहाँ से इसका थोड़ा सा फील मैं कम कर लूँगा क्योंकि ज़्यादा डार्क लग रहा है, इंटर करूँगा। तो ये डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरीके है दोस्तों। अब मैं इस इमेज को सेलेक्ट करूँगा और इसी का एक डुप्लीकेट निकालूंगा, कंट्रोल जे प्रेस करूँगा और यहाँ पे नीचे इमेज को सिलेक्ट करके यहाँ पे इस तरह रख लूँगा, कंट्रोल टी करूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं इमेज को बड़ा करके थोड़ा ऊपर की तरफ ले लूँगा इस तरह में और इंटर करूँगा। अब मैं जाऊँगा फिल्टर में और यहाँ से गॉसियन ब्लर में जाऊँगा मैं और यहाँ से इसका ब्लरनेस बढ़ा के इससे थोड़ा इफेक्ट दे दूँगा मैं इस तरह और ओके करूँगा। कंट्रोल माइनस से डिज़ाइन को थोड़ा छोटा करूँगा। यहाँ पे मैं मास्किंग ऑन करूँगा, ब्रश सेलेक्ट करूँगा जो कि ऑर्डर में सॉफ्ट ब्रश लिया हुआ है और यहाँ पे मैं ब्रश क्लिक करके इस तरह मैं रिमूव कर लूँगा तो ये कुछ इस तरह इफेक्ट दिखेगा। अब मैं इन दोनों इमेज को सारे लेयर को मैं ऑफ कर लूँगा मैं और यहाँ पे मैं सेलेक्ट करके control shift alt E press करूँगा तो ये डिज़ाइन कंबाइंड होगा। अब मैं जाऊँगा फिल्टर में और यहाँ से जाऊँगा नॉइज़ में, नॉइज़ में आके ऐड नॉइज़ करूँगा और यहाँ पे मैं नॉइज़ रखूँगा टू, इंटर करूँगा, ये थोड़ा इफेक्ट दिखाएगा। अब मैं सारे लेयर को ऑन कर लूँगा तो ये डिज़ाइन में कुछ इस तरह दिखेगा। अब मैं यहाँ पे टेक्स्ट लिखूँगा तो यहाँ पे फटाफट मैं टेक्स्ट ले लेता हूँ ताकि हमें डिज़ाइन में देरी ना हो। तो ये मैंने यहाँ पे टेक्स्ट ले लिया, कंट्रोल टी करके मैं इसे मैनेज कर लेता हूँ थोड़ा और यहाँ पे इस तरह मैं थोड़ा छोटा कर लेता हूँ इसे, इंटर करूँगा।
थोड़ा सा मैं लेफ्ट साइड में रखता हूँ इस तरह। तो ये डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरह दिखेगा दोस्तों। अब मैं यहाँ पे टॉप लेयर को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे control shift alt E press करूँगा तो ये डिज़ाइन कंबाइन हो जाएंगे। अब मैं यहाँ पे फिल्टर में जाके कैमरा रॉ में जाऊँगा और यहाँ से इमेज को थोड़ा करेक्शन कर लेते हैं हम। मैं आऊँगा यहाँ इफेक्ट में और यहाँ से इसका टेक्सचर बढ़ाऊँगा मैं थोड़ा, और यहाँ पे क्लियरिटी भी बढ़ा लूँगा मैं, और यहाँ पे विग्नेट को थोड़ा सा मैं बढ़ाऊँगा, ज़्यादा नहीं, इसे ऑफ करूँगा। और यहाँ मैं लाइट में आके यहाँ से मैं थोड़ा सा इसका कॉन्ट्रास्ट बढ़ाऊँगा मैं और थोड़ा सा एक्सपोजर इसका कम करूँगा मैं और यहाँ पे ओके करूँगा। तो फाइन दोस्तों, डिज़ाइन हमारा रेडी है social media ad promo post के लिए।